Hey guys, first of all welcome back to my channel MSA Talks. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल MSA Talks पर। तो एक बार फिर से एक और नए वीडियो के साथ मैट्रिक और इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि झारखंड बोर्ड के 10वीं और 12वीं स्टूडेंट्स के लिए। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को खास करके 10वीं और इंटरमीडिएट यानी 12वीं स्टूडेंट्स को किस तरह से आप अपना नंबर चेक कर पाएंगे, अपना नंबर जो 12वीं और 10th के स्टूडेंट्स से निकल पाएंगे, वो इस वीडियो के माध्यम से हम बोर्ड के व्हाइट बोर्ड के माध्यम से बताएंगे। आप लोगों को बस इतना ही करना है कि वीडियो का लास्ट तक बने रहिए और पूरा वीडियो देखिए और उसमें आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से आप अपना नंबर निकाल सकते हैं, आपका कितना नंबर आएगा। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे, थंबनेल में साफ लिखा हुआ है कि Jac 10th 12th results 2021 खुद से चेक करो कितना नंबर आएगा, 70 या 80 प्लस। तो कितना नंबर आएंगे चलिए आपको डिटेल्स में समझाते हैं। बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, आपको व्हाइट बोर्ड के माध्यम से हम समझाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। व्हाइट बोर्ड के माध्यम से नंबर्स निकालने का तरीका बताने से पहले इस स्क्रीन को आपको दिखाना चाहेंगे, जिसमें साफ शब्दों में लिखा हुआ आप लोग देखिए, ब्लू कलर के घेरे के अंदर पांचवें विषय में पास मार्क्स लाने का फॉर्मूला, जहां जो लिखा हुआ है, देखिए साफ शब्दों में लिखा हुआ है कि पांचवें विषय में पास मार्क्स लाने का फॉर्मूला कमेटी द्वारा तय की गई है। इसके अनुरूप अगर कोई विद्यार्थी कक्षा 9 की बोर्ड परीक्षा में गणित में फेल है तो उसे मैट्रिक के परीक्षा में गणित में होने वाले इंटरनल असेसमेंट और 9 की परीक्षा में गणित में मिले अंक मिलाकर पास मार्क्स 33 अंक लाना होगा। 33 अंक प्राप्त करने के बाद वो विद्यार्थी उस विषय में पास हो जाएंगे। ठीक है, अब चलिए आपको डिटेल्स में समझाते हैं व्हाइट बोर्ड के माध्यम से। तो मैट्रिक के स्टूडेंट्स ध्यान देंगे तो देखिए, जैसे जब आप नाइन्थ क्लास के एग्जाम दिए थे तो मान लीजिए कि 50 में से आपको मैथ में 35 नंबर मिला है। कितना? 35। ये जो 35 नंबर है ये 50 में से आपको है, जो कि स्कूल के 10 नंबर एक्स्ट्रा जुड़ा हुआ रहता है। आपको क्या करना है, स्कूल वाला 10 नंबर इसको घटा देना है एक आइडिया लगाकर। मान लीजिए आपको स्कूल से 10 ही मिला था, तो आपका जो थ्योरी में 40 है, 40 में से आपको 25 मिला है। ठीक है, ये जो आपका नंबर 25 40 में से मिला है। अब आपको क्या करना है, 25 को 2 गुना कर देना है। कितना कर देना है? 2 गुना कर देना है। तो 25 दूनी 50, आपका जो नंबर है वो होगा 50। ठीक है, लेकिन अभी भी नंबर आपका जुड़ेगा। ये सिर्फ 50 जो है ये 40 दूनी 80 नंबर में से 50 जो कि थ्योरी नंबर है। अब 50 में से आपको ऐड करना है, स्कूल में अब आपका 20 नंबर का असेसमेंट जुड़ेगा। इस साल जो असेसमेंट होगा इंटरनल असेसमेंट स्कूल से, वो 20 नंबर जुड़ेगा। मान लीजिए आपको स्कूल से 18 नंबर मिलता है, ठीक है, 20 में से 18 मिलता है, तो आपका नंबर हो जाएगा 50 और 18 हो जाएगा 68। ठीक है, इस तरह से आप अपना नंबर निकाल सकते हैं। ये रहा मैट्रिक स्टूडेंट्स का। अब बात करते हैं इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स का। ठीक है, तो इंटरमीडिएट स्टूडेंट का भी वही सेम, मान लीजिए आप पॉलिटिकल साइंस आपका ई था और आपको 50 नंबर में से आपको 40 नंबर में थ्योरी के 40 नंबर में से आपको मिला था मान लीजिए वही छब्बीस नंबर, ठीक है। तो आपको क्या करना है, 26 को दो गुना कर देना है, तो 26 दूनी कितना हुआ बावन, कितना हुआ बावन। अब बावन में आपको क्या करना है, स्कूल का जो आपका अगर प्रैक्टिकल नहीं है तब, ठीक है, ऐसा नहीं कि प्रैक्टिकल होते हुए, प्रैक्टिकल अगर होगा तो आपका इंटरनल असेसमेंट नहीं होगा। अगर आपका प्रैक्टिकल नहीं है तो आपको ये बावन नंबर है, ये अस्सी में से बावन रहेगा। अब आपको क्या करना है, एक्स्ट्रा जो आपको इंटरनल असेसमेंट नंबर मिलने वाला है बीस नंबर में से अस्सी के, इसमें तो आपको अस्सी में से बावन मिल गया, बीस नंबर वो आपको जोड़ना है। मान लीजिए उसमें भी आपको अठारह मिला है तो आपको क्या करना है, बावन और अट्ठारह को जोड़ देना है, तो आपका नंबर आ जाएगा सत्तर। इस तरह से मैट्रिक और इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स अपना नंबर निकाल सकते हैं। अब तो चलिए अब बात करते हैं वैसे स्टूडेंट्स जिनका नंबर नाइन्थ क्लास या एलेवेंथ क्लास में बहुत कम नंबर आया होगा या फिर किसी सब्जेक्ट में फेल किया होगा, फिर भी वो प्रमोट थे दसवीं और बारहवीं में, तो उनके लिए नंबर का पैटर्न किस तरह होगा वो हम बताने जा रहे हैं। मान लीजिए कि आपने भी पचास नंबर का एग्जाम दिए थे, जिसमें कि आपको पचास में से आपका नंबर जो था वो मिला था, मान लीजिए कि आपको बीस नंबर ही मिला था, ठीक है। इसमें जो है इंटरनल असेसमेंट जुड़ा जुड़ के, तो मान लीजिए उसमें आपका आठ नंबर जो है स्कूल से मिला हुआ नंबर है, तो आपका नंबर टोटल कितना हुआ बारह। मतलब चालीस में कितना में चालीस के थ्योरी में आपको सिर्फ बारह नंबर मिला है। अब ऐसे स्टूडेंट्स का क्या होगा हम बताने जा रहे हैं क्या होगा। मान लीजिए पिछले एग्जाम में आपको नंबर आया था बारह, अब आपको क्या करना है, इसको दो गुना से गुना कर देना है, तो बारह दूनी हो गया चौबीस, कितना चौबीस। अब चौबीस हो गया, स्कूल से इसको फिर से अलग से बीस नंबर का इंटरनल असेसमेंट होगा, उसमें कितना मिलना चाहिए। अगर उस बीस नंबर को जोड़ के स्टूडेंट्स का नंबर थर्टी थ्री, ध्यान से सुनिएगा, थर्टी थ्री आ जाता है तो वो ऐसे स्टूडेंट्स पास हो जाएंगे, ठीक है। जिन स्टूडेंट्स का नंबर बहुत कम आया होगा उनका क्या करना है, जो चालीस नंबर का थ्योरी का एक आइडिया लगाकर कि मान लीजिए पचास में से बीस मिला है तो उसका आठ नंबर हम इंटरनल असेसमेंट घटा देते हैं, उसका नंबर है बचा है बारह नंबर, कितना बारह, यही बारह नंबर को दो गुना कर देना है चौबीस, यानी उसका जो मैट्रिक में जो रिजल्ट बनने वाला है वो चौबीस नंबर। और स्कूल से मिलेगा उसको मान लीजिए बीस नंबर में से उसको कम से कम अगर दस भी मिल जाता है तो कम से कम चौंतीस, मान लीजिए एक टारगेट बता रहे हैं हम, ऐसा नहीं कि दस मिलेगा, उससे ज़्यादा मिलेगा, अठारह उन्नीस ही मिलता है, तो मान लीजिए कि आपको दस मिला तो इसमें आपका आ गया चौंतीस, यानी हमको हम इसीलिए इस चौंतीस दस आपको दिए कि आपको किसी भी हालत में तैंतीस लाना है, थर्टी थ्री नंबर लाना है। इस नंबर को ऐड करके इंटरनल असेसमेंट जो स्कूल से मिला या मिलेगा उसको ऐड करके, और आपका जो नाइन्थ क्लास में एग्जाम रिजल्ट आया आया था उसमें आपको थ्योरी नंबर में से आपको जो बारह नंबर, मतलब हम यहाँ बता दिए थ्योरी नंबर में आपको कितना मिला था उसका आपको दो गुना कर देना है और वही नंबर, ठीक है। मान लीजिए आपको थ्योरी में कि 10 नंबर ही मिला, टोटल नंबर आपको 50 में से आपको 10 नंबर ही मिला है। कितना टोटल 50 में आपको 10 मिला है। तो 10 में से मान लीजिए स्कूल से 5 मिला था तो आपका तो 5 नंबर है ना, तो 5 दूनी 10 कितना हुआ 10। और स्कूल से अगर आपको 20 भी मिल जाता है तो आपका नंबर टोटल आ रहा है 30, मतलब आप फेल हो जाएंगे। इसीलिए आपको किसी भी हालत में कितना है टोटल मिलाकर 33 लाना है। कितना, तो याद रखिएगा 33 लाना ही होगा। जब तक आप 33 नहीं लाएंगे आप फेल हो जाएंगे। इसीलिए आप बार बार अपना निकाल सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि जो आप आ, अपना जो रिजल्ट है उसे चेक कीजिए कि आपका जो नंबर आया था नाइन्थ क्लास के एग्जाम में वो टोटल कितना आया था, उसको आपको क्या करना है डबल कर देना है थ्योरी के नंबर को बस, और उसके साथ इन 20 नंबर 18 नंबर जोड़ देना है कि वो नंबर स्कूल से जो मिलने वाला है इस साल। इस तरह से अगर आपका 33 नंबर आ जाता है तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी हो सकता है कि थोड़ा कम बेसी नंबर हो, हो जाएगा, क्योंकि इसमें आपका अटेंडेंस वगैरह भी चेक हो सकता है। अगर मान लीजिए आप ज़्यादा अटेंडेंस किए हैं, हो सकता है आपका नंबर कम है, उसमें भी आप पास करवा सकते हैं। ये बस जानकारी के लिए है, मेरी तरफ से ये निजी जानकारी है, आप इसको उतना ज़्यादा सीरियसली नहीं लेना है, बस आपकी जानकारी के लिए, आपका कन्फ्यूजन दूर करने के लिए वीडियो बनाया है। तो चलिए वीडियो में वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो इसी तरह से और अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।